जब उसकी बिमारी ठीक हो जाए, पूरी तरह से ठीक हो जाए, तब तक उसका ध्यान रखें और नहीं तो इस केस में बिमारी बढ़ने के चांसे होते हैं। तो सबसे पहले बच्चों, जागरुक होना बहुत ही आवश्यक है, जो कि हमारे अगर हमें अपने शरीर को रोग मुक्त करना है, तो हमें सावधान रहने के, जागरुक रहने के अत्य अधिक आवश्यकता है। तो आई होप कि आप लोग इस वीडियो से कुछ सीखेंगे और अपने अपने घरों में, अपने घर के आसपास और घर के अंदर भी साफ सफाई का ध्यान रखेंगे और मच्छर कोपन अपने से बचाएंगे। इसी कामना के साथ मैं आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं चेप्टर फोर पार्ट सेकंड के साथ तब तक के लिए थैंक्यू सो मच्छ।